itr kee boond। फारसी सम्राट और सम्राट अकबर अक्सर एक दूसरे को उपहार भेजते थे। एक बार फारस के राजा ने बादशाह अकबर को उपहार स्वरूप एक दुर्लभ प्रकार का इत्र भेजा। अकबर के हाथ से इत्र छूटा और इत्र की एक बूंद गिरी। अकबर नीचे झुककर इत्र की बूंद उठा रहे हैं। जब बीरबल ने अकबर को अपने सामने घुटनों के बल बैठा पाया तो बीरबल आश्चर्यचकित रह गए। अकबर को उस हालत में देखकर बीरबल कुछ नहीं बोले, लेकिन उनके चेहरे पर हंसी आ गई। अकबर को बहुत शर्मिंदगी महसूस हुई। भारत का राजा इत्र की एक बूंद के लिए घुटनों पर बैठ गया। यह बेहद शर्मनाक बात थी। अकबर को लगा कि बीरबल भी कुछ ऐसा ही सोच रहा होगा। उस समय वह कुछ नहीं कह सके, लेकिन उसका मन उसे अंदर ही अंदर कचोट रहा था। वह किसी भी तरह बीरबल की उसके प्रति धारणा को बदलना चाहता था। अकबर ने बीरबल को बुलाया और उसे यह दृश्य दिखाया और कहा, बीरबल, देखो लोग कितनी खुशी से इत्र से भरी बाल्टियां ले जा रहे हैं। आपका इसके बारे में क्या सोचना है? अकबर का इरादा बीरबल को यह दिखाना था कि भारत का बादशाह अकबर इत्र के मामले में कंजूस नहीं है। वह चाहे तो ढेर सारा इत्र दान कर सकता है। बीरबल ने मंद मंद मुस्कुराते हुए कहा, यह टंकी से नहीं, बूंद से आती है। यानी कि पूरा सागर भरने के बाद भी वहां गई एक बूंद कभी वापस नहीं आती। इस वाक्य की सहायता से बीरबल ने कहा कि अकबर की इत्र की एक बूंद भी उठाने की स्वाभाविक कृपण प्रवृत्ति के कारण जो सम्मान खो गया है, वह पूरा समुद्र भरने के बाद भी वापस नहीं मिलेगा। सीखना। मनुष्य का चरित्र उसकी प्राकृतिक प्रवृत्तियों से निर्धारित होता है, दिखावे से नहीं। स्वाभाविक रूप से की गई प्रत्येक क्रिया और प्रतिक्रिया मनुष्य के वास्तविक स्वरूप को दर्शाती है। इसे आडंबर से नहीं छुपाया जा सकता। इसलिए मनुष्य को दिखावे का मोह त्यागे बिना अपने वास्तविक स्वरूप में ही रहना चाहिए।